हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज मैं लेके आई हूँ top टेन क्वेश्चन। लेकिन मैं टॉप टेन क्वेश्चन किस तरह के हैं यहाँ पर आपको दिख रहे हैं। ये है मेरा telegram channel Srishti study point और इस पर इस टाइप के क्वेश्चन मैं अपलोड करती रहती हूँ चैनल पर और बच्चे इसका आंसर भी देते हैं। तो मैंने सोचा आज इसमें से दस क्वेश्चन लिए जाएं और वो दस क्वेश्चन आपके सामने रखे जाएं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। इसमें देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पर है कि देश का पहला अमृत सरोवर जो है वो कहाँ बना है। तो वह देश का जो पहला अमृत सरोवर है ये बना है रामपुर में। रामपुर कहाँ पे है? रामपुर है उत्तर प्रदेश में, बरेली के पास। ठीक है, तो रामपुर में बना है। अब इसके बारे में पूरी जानकारी ले लेते हैं कि क्या है। तो ये देखिए, जैसे ही आप, मैं आपको बताऊं, जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये जो बल्ब है, आप अगर telegram चैनल पर जाएंगे किसी के भी, मेरे नहीं किसी के भी, और इस बल्ब जैसी ये आकृति दिखे तो इस पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा, क्योंकि जो भी आंसर होता है उसकी पूरी डिटेलिंग वहाँ पे दी होती है। तो यहाँ पर देखिए बल्ब पे जैसे क्लिक करेंगे तो लिखा देखिए उत्तर प्रदेश के रामपुर जनपद के पटवाई गाँव में, एक मिनट रुकिए दोस्तों, पटवाई गाँव में देश का पहला अमृत सरोवर बना है। ठीक है, तो आपको गांव भी पता चल गया। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा पक्षी विहार कौन सा है? तो लाख बहुसी पक्षी विहार कन्नौज में है। अब यहाँ पर कोई बल्ब नहीं बना तो इसका मतलब इसमें डिटेल मैंने नहीं दे रखी है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, किसके शासनकाल में पहली बौद्ध संगीति हुई थी? तो इसका उत्तर है अजातशत्रु के शासनकाल में। ठीक है, पहली बौद्ध संगीति हुई थी। अब इसका उत्तर देखते हैं, पूरी डिटेल, मतलब उत्तर देख लिया, डिटेल देखते हैं। डिटेल है, प्रथम बौद्ध संगीति महाकश्यप की अध्यक्षता में लगभग 400 ईसा पूर्व, अब फिर से इसको क्लिक करना पड़ेगा हमें क्योंकि टाइमिंग रहती है, 400 ईसा पूर्व राजगृह में आयोजित की गई थी पहली बौद्ध संगीति राजा अजातशत्रु, जो कि हर्यक राजवंश के संरक्षक थे, उनके टाइम में ये हुई थी। ठीक है, अब देखते हैं, ये तीन क्वेश्चन हो गए। अब चौथे क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए दोस्तों, चौथा क्वेश्चन है, भारत में चंद्रयान थ्री कब लॉन्च किया गया? तो आप सभी को पता है चौदह जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया। और यहाँ पर इसकी अब पूरी डिटेल देखते हैं। L V M three rocket से चंद्रयान थ्री को इसरो के द्वारा चौदह जुलाई 2023 को दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में स्थित सतीश धवन स्पेस सेंटर से चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया गया। ठीक है, पूरी डिटेल यहाँ पर मिल गई। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या है, विश्व शतरंज दिवस कब मनाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आज ही की डेट है जी, 20 जुलाई को इसे मनाया जाता है। अब इसकी डिटेलिंग देखते हैं तो विश्व शतरंज दिवस 20 जुलाई को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। इसी दिन 1924 को पेरिस में आयोजित शतरंज महासंघ एफ I D E की स्थापना हुई थी, इसीलिए विश्व शतरंज दिवस को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 11 जुलाई को मनाया जाता है। इसकी पूरी आपको यहाँ पे मैं डिटेल बताती हूँ। जी हाँ, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की ओर से सन 11 जुलाई 1989 को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे घोषित किया गया था, उसके बाद हर वर्ष इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो यहाँ पर आंसर है लॉर्ड कैनिंग। एक मिनट रुकिएगा दोस्तों, नेट ऑन करती हूँ। तो इसका उत्तर है देखिए लॉर्ड कैनिंग है। अब इसकी यहाँ पे डिटेल देखते हैं दोस्तों। ये देखिए डिटेल है, लॉर्ड चार्ल्स कैनिंग अठारह सौ सत्तावन के, ये पूरा यहाँ पे दिखा है, विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल थे। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, तीसरा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2022 में हाल ही में किस राज्य में आयोजित किया गया? तो इसका उत्तर देखिए, देखते हैं क्या है। तो इसका उत्तर है उत्तर प्रदेश में। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। इसकी डिटेल देखते हैं, यहाँ पे लिखी है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 उत्तर प्रदेश के चार शहरों लखनऊ, वाराणसी, गोरखपुर, गौतम बुद्ध नगर में आयोजित किया गया। इसके बारे में पूरा पढ़ते हैं। और इस संस्करण में कुल 21 खेलों को शामिल किया गया और समापन इसका जो था वो वाराणसी में हुआ। अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, किश्तवाड़ निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है? किश्तवाड़ एक जगह है, तो ये जो संबंधित है ये है जम्मू एंड कश्मीर से। ये देखिए यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर लिखा है, इसकी डिटेलिंग पढ़ लेते हैं क्यों फेमस है। तो किश्तवाड़ भारत में जम्मू कश्मीर राज्य से जुड़ी हुई है। किश्तवाड़ वहाँ पे एक ज़िला है और किस लिए ये पर्यटकों के लिए पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र रहता है, क्योंकि यहाँ पर केसर की खेती होती है और अक्टूबर और नवंबर में इसमें जो है वो केसर के फूल बहुत अच्छी मात्रा में खिलते हैं। अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, बहनागा बाजार रेलवे स्टेशन अभी हाल ही में चर्चा में रहा, तो ये कौन से रास्ते से? बह बहनागा बाजार रेलवे स्टेशन वहाँ से रिलेटेड है, जो उड़ीसा में जो अभी रेल दुर्घटना हुई थी उससे रिलेटेड। तो यहाँ पर देखिए इसका उत्तर है उड़ीसा। तो इसमें यहाँ पे पूरा देखते हैं, बहनागा बाजार रेलवे स्टेशन जो है इसमें कोई भी ट्रेन अभी नहीं रुकेगी, क्योंकि इसमें देखिए पूरे यहाँ पर बता रहे हैं क्यों नहीं रुकेगी, क्योंकि बालासोर ज़िले में ट्रेन दुर्घटना के लिए यहाँ पर जांच हो रही है। और यहाँ पर बताया गया है कि लोकबुक रेलवे उपकरण और उपकरण जितने भी थे वो जब्त कर लिए गए हैं। तो इसलिए ये जो बाला बहनागा बाजार स्टेशन है ये इसीलिए यहाँ पर इस समय जो है खबरों में है, क्योंकि जांच चल रही है कि ट्रेन दुर्घटना आखिर क्यों हुई थी। ठीक है, अब यहाँ पर जो है इतने ही दस क्वेश्चन पूरे थे, ये हो गए हैं दस क्वेश्चन। इसके बाद ये नोटिफिकेशन है अगले उसका, तो ये पूरे दस क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिले। और इसी तरह के जो क्वेश्चन है मैं चैनल पर डालती रहूँगी, जिससे कि आपके जो है करंट अफेयर जो है वो तैयार होता रहे। वीडियो कैसी लगी बताइएगा, और अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। धन्यवाद दोस्तों।